आज मैं लेके आई हूँ veg manchurian की रेसिपी। सर्दियाँ आ गई हैं फ्रेंड्स और इसे बनाना बहुत ही इजी है। तो यहाँ पे मैंने एक बाउल कटे हुए, बारीक कटे हुए पत्ता गोभी ले लिए। एक बाउल से थोड़ा सा कम प्याज लिया है, इसे भी बारीक काट लिया है। गाजर को मैंने किस करके ले लिया है, ये भी एक कटोरी से थोड़ा सा कम है और थोड़े से मैंने यहाँ पे शिमला मिर्च लिए हैं। इसके साथ ही यहाँ पे हम थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे, इसे मैंने कूच कर लिया है। आप चाहे तो पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे मैं काली मिर्च ले रही हूँ, आप वाइट पेपर भी ले सकते हैं। साथ ही मैंने यहाँ पे नमक ले लिया है। अब इसमें हम दो चम्मच मैदा और दो चम्मच ही कॉर्नफ्लावर डालेंगे। ये हमारा बाइंडिंग का काम करेगा। अब इन सभी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो पहले एक बार चम्मच से मिला लेने के बाद मैं इसे हाथे हाथों से मिलाऊँगी। अच्छे से मिक्स कर लेते हैं चम्मच से पहले। अच्छे से मिला लेने के बाद इस, इसका हम छोटे छोटे बॉल्स बना लेंगे। तो अब मैं हाथों से इसे अच्छे से मिला लेती हूँ एक बार और इसके बॉल्स तैयार कर लेती हूँ। सब्जियाँ जितनी बारीक कटेंगी ना, उतनी ही अच्छी बनती हैं। ये फ्राई बहुत अच्छे से हो जाती हैं। तो इस तरह से छोटे छोटे बॉल्स या फिर जिस साइज़ के आपको मंचूरियन बॉल्स पसंद है, उस साइज़ के बॉल्स आप बना लीजिए। तो यहाँ पर मैं सारे बॉल्स बनाकर तैयार कर लेती हूँ। तो ये सारे बॉल्स बनकर तैयार हो गए। अब हमें इसे डीप फ्राई करना है। तो यहाँ मैंने कढ़ाई में तेल डाल लिया है। मीडियम फ्लेम पे गैस को रखेंगे फ्रेंड्स हम और इसे फ्राई कर लेंगे। मीडियम फ्लेम पे ही मैंने इसे अलट पलट कर अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लिया है। देखिए, इस तरह से हमें लगातार चलाते हुए इसे फ्राई कर लेना है। इस तरह से मैंने फ्राई करके सारे बैचेस को निकाल लूँगी मैं। एक बैच तैयार हो गया, अब मैं दूसरा बैच डाल रही हूँ। उसी तरह से हम बाकी के सारे मंचूरियन बॉल को भी तैयार कर लेंगे। गैस हम तेज़ आंच पे इसे नहीं पकाएँगे फ्रेंड्स, क्योंकि तेज़ आंच में पकाने से क्या होगा ना कि अंदर ये कच्चा ही रह जाएगा, इसलिए मीडियम फ्लेम पे ही सारे बॉल्स को तैयार कीजिए ताकि ये अच्छे से अंदर तक कुक हो जाए। बहुत ही सॉफ्ट बनकर तैयार होते हैं इस तरह से पकाने से। तो देखिए मैंने यहाँ पे सारे मंचूरियन बॉल्स बना के तैयार कर लिए हैं। बॉल्स हमारे तैयार हो चुके हैं। अब मैं इनकी, इसकी ग्रेवी बनाती हूँ। तो ग्रेवी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक फ्राई पैन लिया है, उसमें तेल डाल लिया। तेल के साथ ही मैंने यहाँ पे लहसुन की कलियाँ डाली, इसे बारीक काट लिया है। दो मिनट से चला लेते हैं।
भून लेने के बाद हल्का मैं इसमें ऑनियन डाल रही हूँ। ये मैंने ग्रीन ऑनियन लिया था, उसी का वाइट जो पार्ट था उसे काट कर डाला है। अगर ये आपके पास नहीं है तो आप नॉर्मल प्याज को भी काट के इसमें डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने कैप्सिकम को छोटे छोटे काट लिए हैं, इसे भी डाल लेते हैं। हमें इसे ज़्यादा नहीं पकाना, बस थोड़ी सी ही कुक करके इसका कच्चापन हमें नहीं निकालना है, बस थोड़ा सा ही कुक करेंगे। अब मैं इसमें सॉसेस ऐड करती हूँ। तो ये मैंने रेड चिली सॉस एक चम्मच के करीब डाल दिया है। साथ ही इसमें विनेगर डालेंगे, तो ये विनेगर भी मैंने एक चम्मच ही डाला है। अब इसमें ग्रीन चिली में सॉस डाल रही हूँ मैं, इसे भी एक चम्मच ही लिया था। अब साथ ही इसमें हम सोया सॉस ऐड करेंगे, तो मैं एक चम्मच सोया सॉस भी डाल रही हूँ। और यहाँ पे दो चम्मच के करीब मैंने टोमेटो केचप लिया हुआ है, इसे भी अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे, तो जितना ग्रेवी आपको रखना है उस हिसाब से आप पानी इसमें ऐड कर लीजिए। तो मैं यहाँ पे एक गिलास से थोड़ा सा कम पानी ऐड कर रही हूँ। इसमें उबाल आने देते हैं। जब ये उबल जाएगा ना, तब हम इसे गाढ़ा करने के लिए कॉर्नफ्लावर डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच कॉर्नफ्लावर लिया हुआ है। थोड़ा सा पानी ऐड करके इसकी एक लिक्विड तैयार कर लेते हैं। जैसे ही उबाल आएगा ना, तो मैं इस लिक्विड को इसमें डाल दूँगी, ताकि मंचूरियन की ग्रेवी में थोड़ा सा थिकनेस आ जाए और इसका स्वाद भी बढ़ जाए। तो उबाल आने देते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे उबाल आ चुका है। अब मैं ये ग्रेवी डाल दे रही हूँ। चलाते ही ये गाढ़ा हो जाएगा। अब यहाँ पे मैं नमक और थोड़ी सी काली मिर्च ऐड कर रही हूँ। अब सभी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं। देखिए हमारी ग्रेवी गाढ़ी हो चुकी है। अब इसमें मैं मंचूरियन बॉल्स ऐड कर दूँगी। बॉल्स ऐड करके मैं गैस ऑफ कर दूँगी और बस ये हमारे तैयार हो जाएंगे मंचूरियन ग्रेवी वाले। तो सारे बॉल्स को इसमें ऐड कर लेते हैं। गैस मैं बंद कर देती हूँ। थोड़ा सा ऊपर से मैं ग्रीन ऑनियन डाल रही हूँ। बस एक बार मिक्स कर लेते हैं और मैं इसे सर्व करके दिखाती हूँ आपको। फ्रेंड्स, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं ये, तो आप इसे घर पर एक बार ज़रूर ट्राई करें। इस तरह से हमारी ये रेसिपी बनकर बहुत ही जल्दी तैयार हो जाती है। सब्जियां अगर कटी हुई हो ना, तो बस फिर क्या है, फ्राइड राइस के साथ या फिर चाउमीन के साथ या ऐसे ही आप इसे एंजॉय कीजिए। बहुत स्वादिष्ट लगते हैं फ्रेंड्स। ऊपर से थोड़ा सा ग्रीन ऑनियन लीफ डाल देंगे।
बस ये हमारी तैयार हो गई मंचूरियन ग्रेवी वाली, वेज veg manchurian ग्रेवी वाली। तो अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगती है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। तो आने वाली रेसिपी के लिए मिलते हैं एक और बार, तब तक के लिए बाय बाय।